नमस्कार माँ, आपका नाम क्या है?
मैं उर्मिला शर्मा।
आप कहाँ से आए हो?
मैं आई हूँ पंचकुला, दैट्स नियर चंडीगढ़।
हाँ, आपने पहले ओशो से भी मिले हो, जिड्डू कृष्णमूर्ति से भी मिले हो और इस बार आप दर्शन जी से मिले हैं।
जी।
दर्शन जी से मिलकर आपको कैसा लगा?
आ, मुझे जब मैंने इनका वीडियो देखा था तो मुझे लगा, जो इनकी मैंने टॉक सुनी कि ये काफ़ी जागृत हैं, तो अगर मौका लगे तो इनसे ज़रूर मिलना चाहिए। और कुछ मेरे मन में अपने डाउट्स भी क्लियर करने के लिए थे, तो मुझे लगा शायद ये कर देंगे। और आके बहुत ही अच्छा लगा कि he is a very pleasant personality and जो uh, जैसा मैंने uh, समझा था इनके वो देखकर, इनके uh, वो जो थे यूट्यूब पर जब इनको मैंने देखा तो जो मुझे लगा वो वैसे ही निकले। और uh, जागृत इंसान है और बहुत, मैं कहूँगी कि छोटी ही उम्र में इतना एनलाइटन हो जाना बड़ी, बहुत बड़ी बात है, बड़ा मायना रखता है। और आई एम वेरी श्योर कि ये फ्यूचर में हम लोग अ, और भी इनसे फ़ायदा उठा सकेंगे, आएंगे, इनसे मिलेंगे। Let's hope for the best.
Thank you.
Hi ma'am, what's your name?
Hello, I'm Adela.
Uh, from where you?
I'm from Czech Republic, Europe.
Okay, you come to India and uh, uh, you have attended the programs of Darshan ji. And what your feeling about uh, these programs? What are, please share your experience.
So I found this program uh, quite by chance. Uh, it wasn't uh, my uh, purpose to come here, but I found the program uh, very relaxing and connecting to inner self, uh, even understandable for me, even foreigner. So very nice.
Okay, ma'am. What is the future plannings about these programs as you are uh, very less known about the Hindi? Uh, would you uh, like to uh, explore Hindi because our teacher mostly speak in Hindi? Are you getting uh, the understanding, better understanding in Hindi?
I don't understand much uh, on the verbal level, but on the other non-verbal level, I think I understand quite well.
Okay, ma'am. Thank you.
नमस्कार, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम यशवंत कुमार पंजवानी है।
आप कहाँ से आए हो?
मैं इंदौर मध्य प्रदेश से आया हूँ।
ए, आप गुरुजी से पहली बार कब संपर्क में आए थे?
लगभग एक वर्ष से मैं इनको यूट्यूब से सुन रहा हूँ। मुझे इनके सुनने से, वीडियो से बहुत लाभ हुआ। तो मेरी एक बार इनके साथ पर्सनल इस टाइप के किसी शिविर में मुलाकात करने की अंदर जिज्ञासा पैदा हुई, तो इस सिलसिले में ही मेरा यहाँ आना हुआ।
गुरुजी से यूट्यूब पे उनसे सुन के और उनको साथ साक्ष मिल के आपको क्या डिफरेंस लगा?
पहले मैं जब सुनता था तो मुझे इनके सुनने से ही मुझे काफ़ी लाभ होता था कि मैं वहाँ पे अपने लेवल पे meditation करता था इनके सुनने के अनुसार, तो भी मुझे बहुत शांति और बहुत आनंद का महसूस होता था। लेकिन जब यहाँ आया तो इन्होंने बोला कि ध्यान जो है वो पूरा होश का जीवन है और इस होश के जीवन को हम जो है खाली ऐसा ना कि सवेरे हमने ध्यान कर दिया या शाम को कर दिया, पूरा जीवन हम ध्यान और आनंद में कैसे गुजारें, हम हमारा वास्तविक जीवन को, जीवन के हर कार्य को करते हुए होश में और आनंद में हम गुज-, कैसे गुजारें, इस विद्या को मैंने यहाँ प्राप्त किया और मुझे बहुत आनंद, बहुत शांति और बहुत प्रसन्नता महसूस हो रही।
धन्यवाद। आपका नाम क्या है?
जी अनिल तलरेजा।
और आप कहाँ से आए हो?
मैं कल्याण बॉम्बे से।
आपने पहली बार गुरुजी से कैसे संपर्क किया?
मैं यूट्यूब पे थोड़े उनके सत्संग सुनता था तो मुझे बहुत अच्छे लगे, तो मैंने सोचा उनके पर्सनली मिल लूँ।
यूट्यूब से गुरुजी को सुनने से और उनको साक्षात मिलने में आपका कैसा डिफरेंट रहा, क्या अनुभव रहा?
दोनों अच्छे अनुभव हैं। यहाँ पे हम क्वेश्चन पूछ सकते हैं फेस टू फेस, समाधान उसी टाइम मिल जाएगा।
आपको अपने प्रश्नों का उत्तर मिला?
हाँ जी, बहुत बहुत प्रश्नों का अभी भी यात्रा चालू है। <laughs>
धन्यवाद। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम सुहास बैसला है।
आप कहाँ से आए हो?
मैं दिल्ली से आया हूँ।
ए, गुरुजी से आपका कैसे संपर्क बना?
गुरुजी से संपर्क तकरीबन चार पाँच महीने पहले यूट्यूब के माध्यम से बना था।
और गुरुजी को यूट्यूब से देखकर और अभी साक्षात उनसे मिलकर कैसा अनुभव हुआ?
अनुभव तो अच्छा हुआ है, कुछ लाभ नजर आया है। एक्चुअली में मैं पिछले सात आठ साल से स्वबोध की के लिए प्रयास कर रहा था, तो मुझे जो विशेष लाभ नजर आया वो यही है कि यहाँ पिछले चार पाँच दिन से आके मुझे उस अपने स्वबोध की और अधिक स्पष्टता और गहराई जो मैंने महसूस करी है उसमें हेल्प मिली है गुरु जी के प्रवचन, गुरु जी द्वारा बताई गई क्रियाएं और गुरु जी द्वारा बताए हुए अन्य गाइडेंस। तो जो लाभ हुआ है वो ये, मेरा जो स्वबोध था वो गहरा हुआ है और उसकी ओर उसमें मुझे स्पष्टता मिली है।
धन्यवाद। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम राकेश कुमार है।
और आप कहाँ से आए हो?
मैं गुरदासपुर पंजाब से आया।
आपने गुरुजी को पहली बार कब सुना था?
मैंने एक मंथ पहले सुना यूट्यूब पर।
ओके, और गुरुजी से यूट्यूब पे सुनने से और इस मेडिटेशन कैंप को ज्वाइन करने में आपको क्या डिफरेंस लगा?
यूट्यूब में गुरुजी जो बताते थे मैं फॉलो करता था, पर यहाँ सामने उससे मैं कुछ उनसे कुछ पूछ भी सकता हूँ, ये डिफरेंस है।
धन्यवाद। मैम, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम सीमा प्रधान है।
आप कहाँ से आए हो?
मैं यूपी बरेली से आई हूँ।
आपने गुरुजी को पहली बार कहाँ सुना था?
दर्शन गुरुजी को मैंने यूट्यूब पर सुना पहली बार, उनके कई वीडियो सुने और मैं बहुत इम्प्रेस हुई। फिर यहाँ कैंप लगना था, मुझे जैसे सूचना मिली तो मैं फिर साक्षात दर्शन के लिए गुरुजी के और उनके कैंप में शामिल होने के लिए फिर मैं यहाँ चली आई।
ए, गुरुजी की यूट्यूब पे वीडियो सुनने और उनसे साक्षात मिलने और उनका मेडिटेशन कैंप ज्वाइन करने में आपको क्या डिफरेंस लगा?
बहुत डिफरेंस है। यूट्यूब पर सुनने से भी बहुत अच्छा लगा और बहुत कुछ बदलाव हुआ, मुझे बहुत कुछ अनुभव हुए, लेकिन साक्षात मिलने से अलग बात हुई। साक्षात दर्शन होते हैं तो गुरु की एनर्जी का भी प्रभाव पड़ता है और सत्संग का अलग ही आनंद है और प्रभाव है, इसलिए मैं बहुत इम्प्रेस यहाँ भी हुई और यहाँ मुझे बहुत लाभ हुआ। काफ़ी मेरे ध्यान में बहुत गहराई भी आई और काफ़ी कुछ चेंजेज आए मुझ में और मैंने बहुत अच्छे से इस चीज़ को आत्मसात किया और सुना। गुरु जी के सानिध्य में, उनके आशीर्वाद में मुझे बहुत लाभ हुआ।
धन्यवाद।